Hello friends, welcome back to Smita food and fashion. आज यहाँ पर मैंने बहुत ही हेल्दी तरीके से sandwich बनाया है। तो sandwich तो घर सभी के घरों में बनता है और घर में बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आता है। और सबसे बड़ी बात है कि ये फटाफट से बन के तैयार हो जाता है। तो इसमें मैंने बहुत ही डिफरेंट यूज़ किया है और बहुत ही हेल्दी है। इसमें बहुत सारे Vegetables हैं और इसमें मेयोनीज़ बिल्कुल भी नहीं है। तो अब आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। और रेसिपी देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल लिए हैं, जिसमें कि सबसे इम्पॉर्टेंट मैंने यहाँ पर बीटरूट लिया है, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है। अनियन लिया है, टमाटो, पनीर और खीरा लिया है। अब इन सबको एक ग्रेटर से बहुत अच्छी तरीके से ग्रेट कर लेंगे। तो ये सारे वेजिटेबल को ग्रेट करके ही डालें, तभी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो आपके पास छोटे वाला या बड़ा वाला जो भी ग्रेटर है उसे ग्रेट करके ही डालें, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और इसमें ये देखिए, ये पनीर को भी मैं इस तरीके से डाल रही हूँ, गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं। तो जब गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं तो sandwich अपने आप ही बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो ये सारे जो मैंने यहाँ पे लिए थे खीरा, इसको भी ग्रेट कर लेंगे इस तरीके से। और थोड़ा-थोड़ा जो खीरा का जो आप, आप सर्कल में भी थोड़ा सा काट के डाल सकते हैं, मगर जितना है सबको ग्रेट कर दे और थोड़ा-थोड़ा बीच में डालने के लिए सर्कल में भी काट के रख सकते हैं। और आप यहाँ पर अपने पसंद की कोई भी Vegetables यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने टमाटर को भी फाइनली चॉप करके डाल दिया है और अनियन को भी जितना हो सकता है उतना बारीक काट के ही डालिए। और इन सबको बहुत अच्छे तरीके से मिला लेंगे। ये सारा देखिए मैंने काट लिया है। उसके बाद mayo की जगह पर यहाँ पर मैं दही यूज़ कर रही हूँ। तो एक बार दही से आप sandwich बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। और थोड़ा सा यहाँ पर मैंने शेजवान चटनी यूज़ किया है। अगर आप सेज-, शेजवान चटनी नहीं खाते तो उसको स्किप कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप अपने पसंद की कोई भी मसाले यूज़ कर लें। यहाँ पर मैंने मिर्च यूज़ किया है, तो मिर्च हाफ टेबल स्पून पसंद, अ, डाला है। तो और उसके बाद काली मिर्च। तो ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा या क्वांटिटी के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट यूज़ किया है मैंने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून के बराबर। उसके बाद आप यहाँ पर एक सबसे ज़रूरी चीज़ मैं यूज़ कर रही हूँ जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, ये है वाइट सॉस का जो पास्ता मसाला होता है वो। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक बार ज़रूर से इसको बना करके देखिए और ये मसाला यूज़ करके देखिए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने जो, अ, ये वाली mayo आती है तो वो थोड़ा सा यूज़ किया है।
तो ये आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो तंदूरी mayo जो होती है वो ये मैंने यूज़ किया है, तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अगर आप वेट लॉस के लिए कर रहे हैं तो ये मैनो mayo जो है वो आप स्किप भी कर सकते हैं, दही से भी काम चल जाएगा। अब इन सबको बहुत अच्छे तरीके से मिला लें। तो ये देखिए मैंने सबको मिला लिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है ब्राउन ब्रेड, आटा ब्रेड जो होता है वो लिया है। तो आप यहाँ पर वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसको अगर फ्राई करके या फिर बेक करके नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसकी एजेस को निकाल दें, तो आप उसको उस तरीके से भी खा सकते हैं। और इन सबको बहुत अच्छी तरीके से इवनली स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए ये सारा मैंने स्प्रेड कर दिया है यहाँ पर। आप इसको सफ़र में भी लेकर के जाएंगे तो ये ना ख़राब नहीं होता, स्पेशली ठंड के मौसम में। गर्मी के टाइम पे तो कुछ भी आप लेकर जाओ वो उतना अच्छा से नहीं होता है। तो ये देखिए ये सारा मैंने इस तरीके से पूरा स्प्रेड कर दिया है। ऊपर से एक और ब्रेड डाल देंगे। ये देखिए उसके बाद इसको आप sandwich मेकर में डालें तो आप इसमें हल्का सा ऑयल डालें, क्योंकि इसमें तो ऐसे ही बन के तैयार हो जाता है। तो मैंने बहुत थोड़ा सा कम, थोड़ा एकदम थोड़ा सा ऑयल यूज़ किया है। आप बटर, घी, ऑयल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं या फिर उसको स्किप करके भी बना सकते हैं। अब ये देखिए कितना बढ़िया सा बन के तैयार हुआ है। ये देखिए। तो लास्ट तक मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए thanks. तब तक के लिए bye bye and take care. मिलते हैं अपने न्यू रेसिपी के साथ अपने नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए और एक बार इस प्रोसेस से इसको ज़रूर बना के देखिए। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में।